झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष सुधीर त्रिपाठी का कार्यकाल 26 सितंबर को समाप्त हो गया। 27 सितंबर से राज्य के पूर्व डीजीपी Neeraj Sinha JSSC का अध्यक्ष पद संभालेंगे। यहाँ थोड़ी देर ठहरकर ये अवलोकन करना जरूरी है कि झारखंड के मुख्य सचिव रहे सुधीर त्रिपाठी बतौर jssc अध्यक्ष उनका कार्यकाल कितना सफल रहा। उनके कार्यकाल में जो परीक्षाएं हुई हैं वो कितनी विवाद रहित रही। आप लोगों को याद होगा कि जूनियर इंजीनियर का प्रश्न पत्र लीक होने के बाद आयोग के कामकाज को लेकर गंभीर सवाल खड़े किए गए थे। परीक्षा संचालन करने वाली कंपनी भी सवालों के घेरे में आ गई थी। बाद में इस मामले में खुद आयोग की ओर से नामकोम थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। इस मामले में गठित एसआईटी ने पूरे मामले का पर्दाफाश किया और पता चला कि मास्टरमाइंड बिहार का है। बाद में पुलिस ने इस पर आगे की तफ्तीश की। बात सिर्फ जूनियर इंजीनियर की परीक्षा की नहीं है, बल्कि कई सारी परीक्षाओं को लेकर विवाद रहा। वैसे सुधीर त्रिपाठी के ऊपर व्यक्तिगत तौर पर कोई आरोप नहीं लगे। अब झारखंड के पूर्व डीजीपी Neeraj Sinha से काफी उम्मीदें हैं। उन्नीस सौ सत्तासी बैच के बिहार कैडर के आईपीएस अधिकारी Neeraj Sinha को राज्य गठन के बाद उन्हें झारखंड कैडर मिला। 12 फरवरी 2023 तक वे झारखंड के डीजीपी रहे। झारखंड गठन के बाद Neeraj Sinha रांची, हजारीबाग समेत कई जिलों में एसपी और एसएसपी रहे। उम्मीद की जानी चाहिए कि Neeraj Sinha के कार्यकाल में jssc की परीक्षा विवाद रहित होंगी, छात्रों की उम्मीदें पूरी होंगी, समय पर परीक्षाओं का संचालन होगा। सबसे खास बात यह कि Neeraj Sinha की पहली चुनौती 26,000 शिक्षकों की बहाली को सफलतापूर्वक आयोजित करना है। फिलहाल ये मामला झारखंड हाई कोर्ट में लंबित है।